अखाड़ा में आज सबसे पहले बात उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में मुस्लिम लड़के की हत्या से जुड़ी हुई बहुत बड़ी खबर। पुलिस ने इस मामले की जांच तेज कर दी है। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी इस मामले की विपक्ष निष्पक्ष जांच के आदेश दिए हैं। आरोप है कि मुस्लिम लड़के बाबर की हत्या सिर्फ इसलिए कर दी गई क्योंकि वो बीजेपी का प्रचार कर रहा था। ये मामला 20 मार्च का है। बताया गया कि बाबर ने विधानसभा चुनाव के दौरान बीजेपी के लिए प्रचार किया था। इतना ही नहीं, बाबर ने 10 मार्च को बीजेपी की सरकार बनने के बाद पूरे गांव में मिठाई भी बांटी थी। इस बात से नाराज उसके रिश्तेदारों ने उसे ऐसा करने से रोका, लेकिन बाबर बीजेपी का प्रचार करता रहा। आरोप है कि इससे उसके रिश्तेदार भड़क गए और उसकी जमकर पिटाई कर दी। मारपीट में बुरी तरह घायल बाबर को अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां 25 मार्च को उसकी मौत हो गई।
इस वक्त मैं मौजूद हूं कुशीनगर के कटघरही गांव में। इस गांव में बीजेपी के कार्यकर्ता मृतक बाबर की मौत के बाद, यानी यूं कहें कि हत्या के बाद सनसनी फैल गई है। मेरे साथ यहां पर गांव वाले मौजूद हैं और ये मृतक बाबर का घर है। अब क्या हुआ था उस दिन?
उस दिन जैसे कि हमारा घर उधर मौके पर नहीं, लेकिन वो बीजेपी का प्रचारक था, उसके ऊपर धमकियां आ रही थी कि प्रचार मत करो, ठीक ना। उसके बाद से जो है कि वो प्रचार अकेला ऐसा आदमी था, गरीब आदमी था, अपना रोजी रोटी भी करता था, मुर्गा काटता था, मुर्गा काट करके अपना परिवार का जीवन यापन करता था। और ये
धमकी क्यों मिल रही थी ये हमको बताइए। धमकी क्यों?
यही कि जो बीजेपी का प्रचार मत करो,
बीजेपी का प्रचार मत करो। आपका घर कौन सा है?
हमारा घर उस साइड में है।
बोले इसी गांव में दूसरे तरफ आपका घर।
हाँ हाँ।
आप आप कहाँ रहते हो?
सर वो वही साइड में हमारा भी घर है चाचा के पास, मगर हम बाबर से जब बात एक बार किए थे, उस ग्यारह तारीख के बारह तारीख को बात किए थे, तो बोले हम तीस जनवरी को दरखास्त थाने में दिए हैं, डीएम साहब को दिए हैं, हमको सब मोहल्ले वाले मारने को बोल रहे हैं, हम बीजेपी के साथ हैं, धमकी दे रहे हैं कि अगर जो बीजेपी के साथ रहोगे तो हम तुमको मार देंगे, हम लोग पचपन सौ एक एक हज़ार लगाएंगे तो तुमको खलास कर देंगे, दस लाख रुपया दे देंगे, चलेगा। तो ऐसा था।
बड़ा भाई हूँ सर।
अच्छा, आप उनके बड़े भाई हैं।
जी जी, तो मैं मुंबई में था सर, तो पूरा घटना मतलब हमको जानकारी नहीं हो पाया, लेकिन हमारी बीबी जैसे जैसे बताई ऐसे यहाँ पे मारे थे ये लोग, ज़बरदस्त मारे तो वो अपना जान बचा कर घर में भागा। भागने के बाद से उधर <coughs> छत के रास्ते बाहर सोचा कि दूसरे के छत से मैं बाहर चला जाऊंगा, दरवाज़ा उधर से लगवा लिया, लगा लिया, लेकिन इधर से ये लोग चढ़ गए पूरा सब।
माने ये ये वाला घर से
जी जी, यहाँ से पूरा चढ़ गए और उधर से फिर चढ़ गए, दोनों साइड से उन लोगों का दो मोहल्ला है, पूरा ईंट पत्थर बरसाना चालू किए, वहाँ उनका सर फट गया, वहीं गिर गए, बेहोश हो गए और फिर यहाँ से चढ़ गए, उठा के सारे लोग नीचे फेंक दिए।
क्या हुआ था उस दिन?
हमको कुछ पता नहीं है, हम घर ही नहीं रहे।
कब आए घर?
हम आए शाम को मुनहार को।
तो शाम को आए तो कुछ सुने होंगे क्या?
अब यही देखे यार लाश पड़ी रही ना, बस ये हम देखें, ओकर बाद देख के हम लोग घर चला गए ना, बस।
बस ये मिठाई खिलाने को लेकर नाराजगी BJP जीत।
हाँ। नहीं नहीं, हम हम ये को मिठाई उठाई के बारे में हम कुछ नहीं जानते हैं।
तो ये गांव वालों का कहना है यहाँ पर साफ साफ कि जैसे ही BJP जीती बाबर काफ़ी ज़्यादा खुश थे और बाबर ने खुशी के मारे यहाँ पर गांव में मिठाई भी बांटी, जिसके बाद उनके पड़ोसी और कुछ लोग जो हैं गांव के वो काफ़ी नाराज़ हो गए थे। उन्होंने बाबर को बाकायदे धमकी भी दी और परिजनों का ये आरोप है कि उन्हीं लोगों ने बाबर को पहले पिटाई की, फिर बाबर अपनी जान बचाकर छत पर गए, लेकिन छत पर भी उन पर हमला किया गया और उसके बाद उन्हें छत से नीचे फेंक दिया गया, जिसके बाद उनकी मौत हुई है।
पुलिस ने इस मामले में अब तक दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है और बाकी आरोपियों की तलाश अब भी जारी है।
दिनांक 21/3/2022 को थाना रामकोला के अंतर्गत अभियोग संख्या तिरसठ बटे बाईस में एक अभियोग पंजीकृत किया गया था, जिसमें पीड़ित बाबर अली को गंभीर चोटें आई थी, जिसको लखनऊ रेफर किया गया था। दौरान इलाज उस व्यक्ति की मृत्यु 25/3/2022 को हो गई, जिस संदर्भ में अभियुक्तगण आरिफ व ताहिद को गिरफ्तार कर जेल भेजा जा चुका है। अन्य अभियुक्तगणों की गिरफ्तारी के पूरे प्रयास किए जा रहे हैं। दोनों ही अभियुक्त, दोनों ही वादी और प्रतिवादी दोनों ही पक्ष जो है एक ही समुदाय का है।
विजय कौशिक और राकेश त्रिपाठी इस वक्त हमारे साथ हैं। आप दोनों का अखाड़ा में स्वागत है, नमस्ते। लेकिन सबसे पहले अमित सिंह के पास जाऊंगा जो वहां कुशीनगर में पहुंचे हैं। अमित, बताइए, आपने बाबर के परिजन, उसके परिवार के कई सदस्यों से बात की, उन्होंने कहा कि उसको ढूंढकर, उसको घेर कर, उसको पटक पटक कर पत्थर से मारा, उसका सर फोड़ दिया और फिर छत से उसकी उसकी उसके शरीर को नीचे फेंक दिया। इतनी बर्बरता।
जी हाँ बिल्कुल। देखिए, जहां पर मैं इस वक्त जिस स्पॉट पर मौजूद हूं यहीं पर उसकी पिटाई शुरू हुई थी बाबर की। और ये जो मकान आप देख पा रहे हैं ना आनंद, यही मकान के छत से फेंका गया था बाबर को। बाबर के भाई इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, बाबर के पूरा परिवार इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। सीधे हम इनसे बात करते हैं। आप आनंद स्टूडियो में मौजूद हैं इस वक्त। आनंद पूछ रहे थे कि इतनी बर्बरता हुई, नीचे पीटा गया, ऊपर पीटा गया, फेंक दिया गया, कैसे
जी सर। जी सर, मतलब ये लोग पूरा साजिश प्लान बनाया था कि इनको जान से मारना है, क्योंकि ये BJP के सपोर्टर हैं और हम नहीं चाहते हैं कि ये मोहल्ले में ये BJP का सपोर्टर है। तो पूरा मतलब धमकी मिल रही थी, वो अपने जान माल के लिए, वो अपना हिफाजत के लिए एफआईआर भी किया था, उस पर सुनवाई भी नहीं हुई, लेकिन लास्ट में इसको मार दिया गया सर।
मार दिया? आप उस दिन यहीं पे थी जब उनसे पीटा जा रहा था।
कितने लोग थे, आपको क्या बताया गया, कितने लोग थे?
कितने कितने लोग थे?
कितने आठ आदमी रहले लो।
आठ आदमी। कौन कौन थे वो आठ लोग?
ताहिद रहले, अजमुल्ला रहल बाणे, ताहिद रहल बाणे, आरिफ रहल बाणे, नमीसुन रहल बाड़ी, जलेखा रहल बाड़ी आ सलमा खातून रहल बाड़ी।
और दो की गिरफ्तारी हुई है।
हाँ।
हाँ, तो जब पिटाई लोग शुरू,
ऐसे पहले धमकी देहल बाटे, ऐसे पहले तीस जनवरी के तीस जनवरी के धमकी देहले बाड़े लोग कि हमनी के मारे जा, मारे जा। तो ये एप्लीकेशन तीन मरतबे ही देहले बाड़ा, तो पुलिस कार्रवाई कौनो चीज नहीं कैले बिया, घूस घास दे के यहाँ रे खत्म कर देले बिया पुलिस। पुलिस अगर कार्रवाई कैले रही तो एबार ही नौबत नहीं आई रही।
तो अभी ये आठों लोग कहाँ हैं? यही तो सामने आपने जो घर
अब हमनी के मालूम नहीं बा, अपन रिश्तेदारी में भागल बाड़े लोग। आ आखिर में एक कार्रवाई होखे के चाही, उ लोग के सजा मिले के चाही। हमनी के परिवार इतना बा, हमनी के खर्च कहाँ से आई? आखिर में बे इथी कर देले, मुआ के फेंक देले तो हमनी के कहाँ से आई? उनके परिवार के कैसे हुई, हमनी के परिवार के कैसे हुई? दू जना के पहले ही मार दले, तीसरा देवर रहले उन्हों के मार दले, एक हमार पति बचल बने आ इन्हों के ऊपर ऐसे ही आरोप लगाओ तो लोग इन्हों के जान से मारल जाई, इन्हों के जान से मारल जाई। तो हमनी के ये डर बाटे कि कबो ई भी भी कर सकता लोग।
जी, जरा, जरा आप आइएगा, जरा आप देखिए आनंद, मैं आपकी बात कराता हूं बाबर की पत्नी से।
हम्म
बाबर की पत्नी भी उस दिन यहीं पे थी जब बाबर की यहाँ पे पिटाई हो रही थी। उनकी पत्नी इसी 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 जगह पर, इसी गेट पे मौजूद थी। क्या हुआ था उस दिन? आप तो यहाँ हमको जो बात कर बता रही थी कि आप यहीं खड़ी थी।
जैसे वो सुबह पटाखा उड़ाखा छुनी मिठाई उठाई बटनी गई दुकाने पे। जब दुकाने पर से नहीं थी कहीं का हाँ बीजा
अच्छा, मैंने बीजेपी जिस दिन जीती पटाखा छोड़े, पटाखा फोड़े, मिठाई बांटे, उसके बाद
कुल का हाँ ई का ना कुल सब मिल के दुआरे पे आ गए ना, कहना काहे तो बीजेपी के वोट दिल, काहे पटाखा छोड़ल और काहे हमनी उतना रहल वही पे लगा का कुल।
मतलब ये दस तारीख की बात बता रही है कि दस तारीख को जब बीजेपी जीती, पटाखा वो छोड़े, मिठाई बांटे, तो लोग आ गए आपके दरवाजे पे कि क्यों क्यों मिठाई बांट रहे हो।
हाँ तैया उ धमकी दिला ना मारे धमकी देना को बेच मार देना कुल। और लगना कुल जब इथी करे तो मारे लगना कुल। और जब मारे लगना कुल ईटा पत्थर सब चीज से जब दाब दाब के हेजा से लेके होजा गए ना कुल जब मारे लगना को कब जब छोड़ा के उभा के कोठा गए कोठा पर से उन्नीस उन्नीस आके दोनों से मार के उठा के फेंक देना नीचे।
हम्म जी
तो उस दौरान आप भी बचाने के लिए गई थी उनको।
हाँ हम नहीं बचाने गए नहीं तो पकड़ के खींच के लात नहीं गोड़े पे ईटा लगना में छ छ छ ईटा चले पूरा वो सारा मीटा भर के ले।
तो आप आप बीती सुन सकते हैं आनंद, किस तरीके से बर्बरता से पीटा गया।
जी,
जब ये जब ये मिठाई बांटे तो लोग आगे इनके दरवाजे पे और पूछने लगे कि।
आठ लोगों के नाम लिए हैं, आठ लोगों के आठ लोगों के सीधा नाम लिए गए।